SUBSCRIBE कीजिए एग्रीकल्चर एग्जाम गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एग्रीकल्चर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agriculture exam Guruji YouTube channel पे। और आज का जो मेरा सेशन होगा यूजफुल होगा agriculture field officer scale one के लिए एंड IFFCO के जो मॉक टेस्ट होने वाले हैं और NABARD के जो एग्जाम होंगे उसके लिए मेरा सेशन ज़्यादा यूजफुल होगा। तो SUBSCRIBE कीजिए मेरे चैनल को एग्रीकल्चर एग्जाम गुरुजी। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे। और मेरे व्हाट्सएप क्विज ग्रुप से जुड़ने के लिए अपने जो नंबर है वो वीडियो के comment box में ड्रॉप कीजिए, जिससे मैं आपको जोड़ लूँगा। तो देखते हैं आज का first question. Which actress has been made brand ambassador of silk producer of Jharkhand? Jharkhand का जो सिल्क प्रोडक्शन है उसकी जो ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है विद्या बालन। विद्या बालन वहाँ की जो सिल्क प्रोड्यूसर है उसका ब्रांड एम्बेसडर बनी है। तो ये मेरा असाइनमेंट था पिछले वीडियो का, जिसका राइट आंसर दिया है रीना ठाकुर, सत्यपाल, अविनाश पाटिल, दीपक नागर, राहुल सहारे एंड शंकर भोकरे ने। तो जो भी हमारे एस्पिरेंट देख रहे हैं मेरे वीडियो को, वो यदि क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आता है तो उसे पाउच कर लेंगे और अपने आंसर मेरे आंसर से मैच करेंगे, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके इस वीडियो को देखने के लिए। तो देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन जो मैंने दिया है, जो एनएफएल का एग्जाम हुआ था उससे रिलेटेड मेरे से कुछ कुछ क्वेश्चन ग्रुप में आए थे और बहुत सारे एस्पिरेंट ने मुझसे पूछा था कि सर इसका आंसर क्या होगा, तो मैंने वो आंसर क्वेश्चन आपके वीडियो में डाला है। तो देखते हैं इसका, Maya is a variety of which crop. Maya किसकी वेराइटी है? माय डियर एस्पिरेंट, आपको बताना है माया किसकी वेराइटी है। तो ये ज़रूर आपको आंसर इसका आना चाहिए। तो इसका राइट आंसर है मस्टर्ड। मस्टर्ड जो है, आ, माया जो है एक वैरायटी है मस्टर्ड की। और थर्ड देखते हैं, certified seed valid for how many days, how many month. तो कितने मंथ तक सर्टिफाइड सीड वैलिड होती है? तो ये क्वेश्चन है, एनएफएल एग्जाम में आया हुआ है। इसका राइट आंसर है डी, नाइन मंथ्स के लिए ये वैलिड होती है सर्टिफाइड सीड। एंड फोर है, how many members in regulated market. Regulated market में कितने मेंबर होते हैं? तो ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर है बी, पंद्रह मेंबर होते हैं। यदि यहाँ आपको आंसर कुछ और होता है तो मुझे ज़रूर आप comment box में बताएंगे। ये मैंने आंसर बुक से लिया है। तो इसमें जो होते हैं दस फार्म दस फार्मर होते हैं होते हैं एंड एंड तीन इसमें दस फार्मर होते हैं और तीन होते हैं जो ट्रेडर्स होते हैं और एक एक गवर्नमेंट बॉडीज, लोकल बॉडीज होती है। एंड फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, full form of IFFCO. My dear student, मैं आपको आप बताना चाह रहा हूँ कि जो IFFCO का मॉक टेस्ट होने वाला है, मैं IFFCO के बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से और एमसीक्यू के माध्यम से कुछ IFFCO का क्वेश्चन लेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा IFFCO एग्जाम के लिए। तो ये वीडियो जो होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो IFFCO का फुल फॉर्म आपको बताना है यहाँ पे। तो इसका फुल फॉर्म है और इसका राइट आंसर है C, Indian farmer fertiliser cooperative limited. ये एनालिसिस करेंगे आंसर से, जो ये सही होना बहुत ज़रूरी है। यदि आप IFFCO का एग्जाम देने जा रहे हैं तो ये सब आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। एंड सिक्स है IFFCO हेडक्वार्टर्स कहाँ है, IFFCO, IFFCO का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है D, New Delhi. And seven number question, IFFCO founded in किस uh, वर्ष IFFCO की स्थापना हुई थी? uh, ये IFFCO की स्थापना, इसका राइट आंसर है तीन दिसंबर, तीन नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ। फिर एट नंबर क्वेश्चन है चेयरमैन ऑफ IFFCO, IFFCO का चेयरमैन अभी प्रेजेंट में कौन है? आपको बताना है। इसमें चार ऑप्शन है, Balwinder Singh Nakai, mister Prem Chandra Munshi, mister Mangilal Danga and mister Pramod Kumar Singh. आपको बताना है इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? A, mister Balwinder Singh Nakai IFFCO के अभी प्रेजेंट में चेयरमैन हैं। And ninth number, MD and CEO of IFFCO, managing director and CEO of IFFCO के प्रेजेंट में कौन है? तो इसका राइट आंसर है, आपको बताना है इसका राइट आंसर कौन सा है। इसका राइट आंसर है सी, डॉक्टर उदय शंकर अवस्थी, जो यूएस अवस्थी साहब हैं, एमडी एंड सीईओ अभी IFFCO के हैं, बने हुए हैं। एंड टेन है how many production units of IFFCO across India. IFFCO के, IFFCO का कितने प्रोडक्शन यूनिट इंडिया के चारों तरफ लगे हुए हैं? यदि आप IFFCO का एग्जाम देने जा रहे हैं तो ये सब भी क्वेश्चन IFFCO अपने बारे में पूछती है कि आप IFFCO बारे में, मेरे बारे में कितना जानते हो। ये सब कोई बुक में नहीं मिलेगा आपको, नेट के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आपके ये जानकारियाँ उपलब्ध होती है। तो इसे ज़रूर अपने नोटबुक में नोट कर लेंगे। IFFCO का जो प्रोडक्शन यूनिट है वो पाँच हैं पूरे इंडिया में। फिर देखेंगे प्रोडक्शन यूनिट IFFCO का कहाँ कहाँ पे है। तो फर्स्ट है कलोल, जिसका स्थापना हुआ था पाँच नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को और ये सिचुएटेड है गुजरात में और यहाँ पे अमोनिया एंड यूरिया की प्रोडक्शन होती है। फिर दूसरा है कांडला, जिसका स्थापना हुआ था चौबीस जून उन्नीस सौ इकहत्तर को एंड सिचुएटेड है सिचुएटेड है ये रान एंड कच्छ कांडला पोर्ट जो वो गुजरात में ही है, जो कांडला पोर्ट है उसके नज़दीक है ये। This is one of the most modern phosphatic fertilizer production unit in the world today. मतलब ये जो प्रोडक्शन यूनिट है फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र का, ये मॉडर्न है और ये पूरे वर्ल्ड में पहला है जो कि modern phosphatic fertilizer production unit है। फिर थर्ड है फूलपुर, ये दस हज़ार एक हज़ार अड़सठ एकड़ में फैला हुआ है और इसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी। IFFCO Phulpur plant holds the recorded of the highest daily urea production. सबसे ज़्यादा डेली का प्रोडक्शन यूनिट जो है सबसे ज़्यादा फूलपुर में होती है। और जितने भी IFFCO के प्लांट है उस सबसे ज़्यादा फूलपुर में यूरिया, यूरिया प्रोडक्शन होती है। ये फूलपुर जो है इलाहाबाद यूपी में स्थित है। एंड फोर्थ है अनौला, ये लोकेटेड है बरेली यूपी में, ये भी, ये भी यूपी में है। IFFCO Anwala facility has been always the runner when the comes to environmental concern. ये इन्वायरमेंटल जो भी वातावरण से संबंधित है। It known for adopting the most standard measure to maintain ecological balance. Ecological balance जो बनाए हुए रखता है ये जो प्रोडक्शन यूनिट है, जो उद्योग है। एंड फिफ्थ है पारा, पारादीप, जो 2005 में इसकी स्थापना हुई थी, जो नेचुरल पोर्ट है उड़ीसा का। ये लार्जेस्ट डीएपी प्रोड्यूस करता है। ये उड़ीसा में स्थित है। World largest grassroot of DAP plant, DAP का एकमात्र प्लांट है IFFCO का, वो पारादीप में है। एंड इलेवेंथ नंबर है which ministry come under fertilizer. किस मिनिस्ट्री के अंदर फर्टिलाइजर आता है? तो इसका फर्स्ट आंसर है ministry of agriculture and farmer welfare, and second इसका ऑप्शन है ministry of chemical and fertilizer, C है food processing industry and D heavy industries and public enterprise. आपको my dear friend बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है B, ministry of chemical and fertilizer. इसके अंदर ये फर्टिलाइजर आता है। And who is the chemical and fertilizer minister of India? Fertilizer and chemical minister India के कौन हैं? तो आपको बताना है। इसका फर्स्ट ऑप्शन है अनंत गीते, सेकंड है बी श्रीमती हरसिमरत कौर बादल, एंड सी है अनंत कुमार, एंड डी है राधा मोहन सिंह। तो आपको बताना है इसमें इसका राइट आंसर है सी अनंत कुमार, इसके फर्टिलाइजर मिनिस्टर हैं। एंड थर्टी नंबर क्वेश्चन, who is the president of Indian chemical council? Chemical council के प्रेसिडेंट कौन हैं? तो चार ऑप्शन है इसमें, आपको बताना है चार। यदि आप आपको मेरा ये चैनल पसंद आता है तो SUBSCRIBE जरूर कर लेंगे और बेल आइकन को दबाएंगे जिससे लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। आ, इसका राइट आंसर है रवि कपूर। रवि कपूर इसका राइट आंसर है। And fourteen number question, which of the following is not a cooperative federation in India. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ, ये बहुत आ, समझना पड़ेगा इसको। कौन सा जो इसमें चार फेडरेशन है वो कौन है जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटी नहीं है? तो इसका राइट आंसर है C, Mother Dairy. Mother Dairy जो है वो इंडिविजुअल है और ये तीन जो है NAFED, क्रिब, IFFCO, क्रिवको, ये तीनों जो है कोऑपरेटिव सोसाइटी है। आ, तो फिर फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, full form of F S F S S A I, जो मिनिस्ट्री किस मिनिस्ट्री के आता है वो भी आप हमारे comment box में लिखेंगे और इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching agriculture exam Guruji. यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो LIKE करेंगे, SHARE करेंगे एंड COMMENT करेंगे। जय जवान जय किसान।